Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। Myself Neha Verma from Magnet Brains. Student, Magnet Brain क्या है? मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जो आपको Kindergarten मींस केजी से क्लास ट्वेल्थ तक आपको पूरा सिलेबस प्रोवाइड करता है। आपको एनसीईआरटी की बुक्स का, आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का और भी बहुत सारी बुक्स कवर करता है और सारे वीडियोस आपके क्वालिटी बेस्ड होते हैं। और ऐसा भी नहीं है स्टूडेंट्स कि टीचर्स ने आपको एक दो चैप्टर्स अच्छे से पढ़ाए और फिर आपसे किसी सब्सक्रिप्शन या पेमेंट की डिमांड करने लगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brain totally free of cost channel है। Okay students, so Magnet Brains पे वीडियोस देखिए और अपने डाउट्स क्लियर करिए, अपने एकेडमिक को स्ट्रॉन्ग बनाइए, राइट स्टूडेंट? और स्टूडेंट चलिए अब हम अपनी पढ़ाई स्टार्ट करते हैं। सो स्टूडेंट, आपको याद है हमने बारह खड़ी पढ़ी थी हिंदी में? क्या होती है बारह खड़ी? अ आ, इ ई, उ ऊ, ए आई, ओ औ, अम अहा। ये क्या होते हैं? इनकी मात्राएं कहलाती हैं बारह खड़ी। ओके, आ से आहा तक हमारे स्वर वर्ण हैं, राइट स्टूडेंट? तो ये जो स्वर वर्ण की मात्राएं होती हैं, ये जब व्यंजन में लगती हैं तो क्या बन जाते हैं स्टूडेंट? शब्द बन जाते हैं और शब्द से वाक्य बनते हैं। सो स्टूडेंट्स, हमने बारह खड़ी पढ़ी थी माने मात्राएं, और हमने सबसे पहली कौन सी मात्रा पढ़ी थी बारह खड़ी में? आ की मात्रा, है ना? आ, आ से आम, रिमेंबर? तो चलिए स्टूडेंट, आज की हम इस वीडियो में पढ़ेंगे आ की मात्रा, जो कि हमारी बारह खड़ी की सबसे पहली मात्रा है। ओके स्टूडेंट, तो चलिए पढ़ने के लिए तैयार हो जाइए आ की मात्रा। यस, सो स्टूडेंट, सबसे पहले हम समझते हैं कि आ की मात्रा होती कैसी है। सो, हमने देखा था बारह खड़ी में आ, बड़ा आ, है ना स्टूडेंट? आ से आम। और इसकी मात्रा कैसी होती है स्टूडेंट? ये होती है आ की मात्रा, दादाजी का डंडा। किसी भी अक्षर में अगर आ की मात्रा लगती है तो वो क्या लगती है? डंडे जैसी लगती है, उसे हम कहते हैं आ की मात्रा। ओके स्टूडेंट, तो ये मात्रा कहलाती है आ की मात्रा। मतलब अगर हम किसी भी शब्द में जब आ की मात्रा लगाते हैं तो हम उसको खींच के बोलते हैं। जैसे क में अगर आ की मात्रा लगेगी तो कैसा हो जाएगा स्टूडेंट? मान लीजिए ये क है, ठीक है, और इसमें हम अगर आ की मात्रा जोड़ देते हैं तो ये क्या बन जाएगा? का। इसको हम कैसे बोलेंगे स्टूडेंट? क। क में आ की मात्रा का, है ना? हम हमेशा आ की मात्रा को खींच के बोलते हैं, क, का, है ना? ख, खा, ग, गा। हमारा मुंह पूरा खुल जाता है जब हम आ की मात्रा लगाते हैं। ओके स्टूडेंट, तो ये होती है हमारी आ की मात्रा, दादाजी का डंडा। रिमेंबर, आ की मात्रा दादाजी का डंडा, स्ट्रेट लाइन। ठीक है स्टूडेंट, तो चलिए अब हम इस मात्रा को व्यंजन में लगा के देखते हैं और देखते हैं कैसे लगेगी। सो, ठीक है, तो हम ये अक्षरों का जोड़ो करके देखते हैं स्टूडेंट, है ना। और क ख ग घ अंग ये सब क्या है? व्यंजन, है ना। आ से अनार स्वर होते हैं और क से ज्ञानी तक व्यंजन कहलाते हैं। क ख ग घ अंग च छ ज झ इ ट ठ ड ढ अण त थ द ध न प फ ब भ म य र ल व श स ह श त्र ज्ञ। तो ये सब क्या है स्टूडेंट्स? हमारे व्यंजन के वर्ण। और इन व्यंजन में हमारी मात्राएं लगती हैं और फिर ये क्या बन जाते हैं? शब्द। ठीक है, तो हम जोड़ के देखते हैं इन व्यंजन में। तो सबसे पहले देखिए क, क में हमने कौन सी मात्रा लगाई? आ की मात्रा। तो ये क्या हो गया? का। साथ में बोलिए क, का, है ना। अब ये देखिए ख से खरगोश, ख में हमने आ की मात्रा लगाई तो ये क्या हो गया? खा, ख, खा। ओके स्टूडेंट, ग, छोटा ग बड़ा गा, है ना। ग, ग में आ की मात्रा गा। ओके, तो ये जब बड़े आ की मात्रा लग जाती है तो अक्षर भी बड़ा हो जाता है, है ना। हम उसको बड़ी तरह बोलते हैं, जैसे घ, घ से घर, घा, घ, घा। डिफरेंस समझ में आया आपको स्टूडेंट? क, का, ख, खा। मात्रा लगती है तो हमारा मुंह जब हम बोलते हैं तो पूरा खोल के बोलते हैं का। ओके स्टूडेंट, तो ये है हमारी बड़े आ की मात्रा, आ की मात्रा। ओके स्टूडेंट, तो चलिए अब हम आगे देखते हैं क्या है। यस, तो ये देखिए अब इसको हम पूरे अच्छे से पढ़ेंगे, है ना। सो क, क प्लस आ की मात्रा का र, तो क्या हो गया? कार। ओके स्टूडेंट, हमने क्या किया बोलिए साथ में, क, आ की मात्रा का, र, कार, है ना। देखो क में आ की मात्रा लगी है तो हम उसको खींच के बोलेंगे का र, कार। ओके, तो ये है कार, क, क में आ की मात्रा र, कार। ओके, तो देखिए आपको डिफरेंस समझ में आएगा। क में आ की मात्रा है तो हम उसको खींच के बोल रहे हैं का और र, कार। हमने ऐसे तो नहीं बोला क र, नहीं, कार, कार। ओके, चलिए अब हम आगे और एग्जाम्पल देखते हैं। यस, तो ये क्या है स्टूडेंट? चलिए अक्षरों को पढ़ के देखते हैं। त, त तरबूज वाला त, त में आ की मात्रा, ता, त, ता में आ की मात्रा ता, ल, ल में आ की मात्रा ला, ताला। ठीक है, तो ये क्या हो गया स्टूडेंट? ताला। हमने क्या किया? हमने ता में भी आ की मात्रा लगाई और ल में भी आ की मात्रा लगाई, तो ये क्या हो गया? ताला। रिपीट करिए, तल, तल नहीं है ये, ता ला, ताला। देखिए खींच के बोला ना, अपना मुंह खोल के बोला, ता ला। ओके स्टूडेंट, चलिए अब आगे देखते हैं। यस, अब इसको पढ़ते हैं। र, र, र में आ की मात्रा रा, र, र में आ की मात्रा रा, ज, ज में आ की मात्रा जा, रा, जा। ओके, तो र में भी आ की मात्रा और ज में भी आ की मात्रा, राजा। राइट स्टूडेंट, तो दोनों शब्द को हमने खींच के मुंह खोल के बोला। तो जब आ की मात्रा लगती है तो हम उसको शब्द को मुंह खोल के बोलते हैं। ठीक है, ओके स्टूडेंट, तो चलिए, तो ये हमने देखे कुछ शब्द जिनमें आ की मात्रा लगी थी। अब चलिए, अब हम ये जोड़ो करते हैं। पहले हमने अक्षरों का जोड़ो करा था ना, का प्लस आ की मात्रा का। अब यहां पे हम शब्दों का जोड़ो करेंगे, माने शब्द में कैसे जोड़ लगाते हैं। ठीक है, तो यहां आपको अलग-अलग अक्षर दिए गए हैं और यहां हमने उनको जोड़ के लिखा है। ठीक है स्टूडेंट, तो चलिए अब हम इनको करके देखते हैं। यस, तो देखिए, र, र, र में आ की मात्रा रा, म, राम, है ना। र, र में आ की मात्रा रा, म, राम। जब हम ये प्लस कर रहे हैं माने हम क्या कर रहे हैं, हम जोड़ रहे हैं, हम अक्षरों को जोड़ के शब्द बना रहे हैं। ओके स्टूडेंट, शब्द और मात्राएं मिलके क्या बनाते हैं, सॉरी अक्षर और मात्राएं मिलके क्या बनाते हैं, शब्द, और शब्द मिलके वाक्य बनाते हैं। ठीक है, अब दूसरा देखिए, क, क में आ की मात्रा का, न, कान। ओके, लुक here, ह, ह हाथी वाला ह, ह में आ की मात्रा हा, थ, थ थर्मस का, हाथ। ओके, हाथ। लुक here, अ अनार वाला प्लस आ की मात्रा आ, म, आम, है ना। आगे देखिए, ल, ल में आ की मात्रा ला, ल, ल में आ की मात्रा ला, ख, लाख। ओके स्टूडेंट, तो ये हमने क्या किए, हमने अक्षरों को जोड़ के शब्द बनाए और ये सारे शब्द आ की मात्रा के हैं। ओके स्टूडेंट, तो चलिए अब शब्द बनाना तो हमने देख लिए, अब शब्द से वाक्य कैसे बनेंगे ये देखते हैं।
चलिए पहले कुछ और शब्द देखते हैं। तो ये क्या शब्द है स्टूडेंट, ध्यान से देखिए और रीड करिए। ब, ब में आ की मात्रा बा, द, ल, बादल, बादल। अब बताइए इसमें आ की मात्रा किसमें लगी है? बादल। समझ में आ रहा है ना स्टूडेंट? ब में लगी है तो बादल। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। Look here, yes, so the, the में आ की मात्रा दा, द, द में आ की मात्रा दा, दादा, दादा, दादा। ओके, दोनों द में आ की मात्रा लगी है, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। यस, ग, म, ल, ल में आ की मात्रा ला, गमला। ये है गमला। तो किसमें आ की मात्रा लगी है? ल में लगी है, गमला। ओके स्टूडेंट, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये क्या है? च, च में आ की मात्रा चा, व, ल, चावल, चावल। ओके स्टूडेंट, तो देखा आपने आ की मात्रा कहां लगी है? च में लगी है। तो ये सारे शब्द आ की मात्रा है के, ठीक है। चलिए अब आगे हम कुछ और देखते हैं। यस, सो स्टूडेंट, हमने देखा था कि अक्षर मिलके बनाते हैं शब्द और शब्द मिलके बनाते हैं वाक्य, माने सेंटेंस। राइट स्टूडेंट, शब्द अलग अलग शब्द मिलके क्या बनाएंगे? वाक्य। तो चलिए इन वाक्य को पढ़ के देखते हैं और देखते हैं कि आ की मात्रा कहां लगी है। तो चलिए, त, त में आ की मात्रा ता, ल, ल में आ की मात्रा ल, ताला, ताला, ल, ग, ग में आ की मात्रा गा, लगा, ताला लगा। ओके, और ये जो आपको डंडा दिख रहा है इसे हम क्या बोलते हैं? पूर्ण विराम। राइट स्टूडेंट, अब आगे बढ़ते हैं। ग, म, ल, ल में आ की मात्रा ला, गमला, गमला, ब, ब में आ की मात्रा बा, हर, बाहर, गमला बाहर, रख, रख, गमला बाहर रख। तो देखा आपने, गमला एक शब्द है, बाहर एक शब्द है और रख एक शब्द है, लेकिन ये तीनों शब्द ने मिलके एक वाक्य बना दिया, गमला बाहर रख। ओके, पूर्ण विराम। उसके बाद द, द में आ की मात्रा दाल, दाल, च, च में आ की मात्रा चावल, चावल, दाल चावल, ख, ख में आ की मात्रा खा, दाल चावल खा। ओके, आगे देखिए, म, म में आ की मात्रा मा, त, त में आ की मात्रा ता, माता, क, क में आ की मात्रा का, माता का, अ आ में आ की मात्रा आ, द र, माता का आदर कर कर, माता का आदर कर। ओके स्टूडेंट, तो देखा आपने कैसे हमने आ की मात्रा के शब्दों से वाक्य बनाए, राइट स्टूडेंट। तो ये हमने पढ़ी स्टूडेंट आ की मात्रा, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सिंपल है, लेकिन आपको बस ध्यान रखना है कि जब भी हम आ की मात्रा के शब्द या अक्षर पढ़ते हैं तो हम उसे खींच के बोलते हैं। ताला, गमला, चावल। ओके स्टूडेंट, तो याद रखिए, वीडियो को देखिए और आ की मात्रा को अच्छे से समझिए और प्रैक्टिस करिए, राइट स्टूडेंट। स्टूडेंट ये जो मात्राएं होती है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, क्योंकि अगर आपको मात्रा एक बार समझ में आ गई तो आप अपनी मातृभाषा हिंदी अच्छे से पढ़ सकते हैं और लिख सकते हो, क्योंकि जो छोटे बच्चे होते हैं ना स्टूडेंट, वो सबसे ज्यादा गलतियां मात्राओं में करते हैं। ओके स्टूडेंट, तो ये पूरी वीडियो आपको मिल जाएगी magnet brains की वेबसाइट पर। जैसे ही आप Kindergarten चूज करेंगे आपको ये वीडियो मिल जाएगी, और भी बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी अगर आपको देखनी है तो। ओके स्टूडेंट, तो ये सब आपको मिलता है magnet brains पर। यहाँ पर आपको स्टूडेंट्स Kindergarten से क्लास ट्वेल्थ तक ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री में मिलती है। सो वीडियो देखते रहिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए, राइट स्टूडेंट। तो देखिए वीडियो को अच्छे से, मात्रा को समझिए और प्रैक्टिस करिए। तो चलिए स्टूडेंट, नेक्स्ट मात्रा को हम Next video में पढ़ेंगे। Till then bye bye.